हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे चिकपी के बारे में। चिकपी के बारे में सिसर एरिटिनम बोलते हैं, जिसको चना कॉमनली हम लोग चना बोलते हैं, और चना की दाल बहुत ही कॉमन है, आप लोग को खाने में मज़ा भी आता होगा। तो चलिए आज इसी चने पर बात करते हैं। और जो मैंने सोर्स ऑफ मटेरियल जाँच लिए हैं, जो आप लोग कॉमनली पढ़ते हैं बुक नेमरा सुंडा की, जो एक कॉम्पिटेटिव बुक ऑफ Agriculture है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। तो जैसे बता दूं दोस्तों, इसको जो बोलते हैं चिकपी भी, बंगाल ग्राम भी बोलते हैं और ग्राम बोलते हैं, जिसका बॉटनिकल नेम सिसर एरिटिनम है। और देखोगे इसकी सबसे ब्यूटी क्या है कि ये रिच सोर्स है कैल्शियम का, आयरन का, नियासिन का, और इसको और भी मेडिसिनल प्रॉपर्टी जैसे ब्लड प्यूरीफायर की तरह आप इसको यूज कर सकते हो। और अगर जर्मिनेटिंग सीड को अगर रिकमेंड किया जाए तो उससे आप क्योर कर सकते हो, जो कि डिजीज स्कर्वी डिजीज़ का नाम सुना होगा, तो आप उसको भी क्योर कर सकते हो। और अपने देश की बहुत बड़ी अच्छी खासियत है कि आप देखोगे कि अपना इंडिया जो है लार्जेस्ट प्रोड्यूसर प्रोड्यूसर है, सिक्सटी फाइव परसेंट एरिया है और सेवेंटी परसेंट टोटल ग्लोबल का प्रोडक्शन है। और इस जो चिकपी है इसका सबसे ज़्यादा एकरेज है और प्रोडक्शन भी है अमंग द पल्सेस क्रॉप, जो भी हमारे पल्स क्रॉप ग्रो की जाती हैं उनमें सबसे ज़्यादा इसी चिकपी का है एकरेज भी और प्रोडक्शन भी। और उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है पिजन पी, ठीक है। और जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि मोस्ट ऑफ द जो लेग्यूम्स होते हैं उनका 75 परसेंट जो है नाइट्रोजन रिक्वायरमेंट होता है B N F biological nitrogen fixation के द्वारा ही होता है। तो और उस प्रोसेस को बोलते हैं सिम्बियोसिस। तो सिम्बियोसिस क्या है, एक ऐसा रिलेशनशिप है जिसमें कि दोनों म्यूचुअली बेनिफिटेड होते हैं, एक का प्रोडक्ट दूसरा खाता है, दूसरे का प्रोडक्ट वो सपोज ए और बी है तो ए जो बनाएगा बी खाएगा, बी जो बनाएगा ए खाएगा, मीन्स दोनों में एक म्यूचुअल रिलेशनशिप होगा जो दोनों एक दोनों को बेनिफिट करेंगे, तो उसको बोलते हैं सिम्बियोसिस। और राइजोबियम है और लेग्यूम का एक बेस्ट एग्जांपल है सिम्बियोसिस का। अब उसकी अगर बात करें ओरिजिन की तो देख लोगे दोस्त, अफगानिस्तान जो है इसका सेंटर ऑफ ओरिजिन है, जिसको साउथ वेस्ट एशिया भी आप कह सकते हो। तो अगर कहीं पर अगर पूछा जाता है तो आपको याद रखना अफगानिस्तान और साउथ वेस्ट एशिया दोनों ऑप्शन आपके सही हैं। और एरिया और डिस्ट्रीब्यूशन की अगर बात करोगे तो देखोगे एरिया सबसे ज़्यादा इंडिया में है, उसके बाद पाकिस्तान, देन टर्की। और प्रोडक्शन की बात करेंगे तो India, then Turkey, then Pakistan. अब यही बात अगर हम इंडिया में कर लें तो इंडिया में देखोगे कि हमारा जो एमपी है सबसे ज़्यादा वहाँ पर एरिया है, देन राजस्थान में, देन यूपी में। उसी तरह से प्रोडक्शन की बात करें तो एमपी का सबसे ज़्यादा फर्स्ट में है, देन राजस्थान का, देन यूपी का। अब यहीं अगर हम इसकी क्लासिफिकेशन की बात करें, चिकपी का क्लासिफिकेशन की बात करें हुए तो आपसे बता दें दो तरह की चिकपी होती है। एक तो देसी जो बोलते हैं उसको ब्राउन ग्राम भी बोलते हैं, और दूसरा जो है आपका काबुली जिसको वाइट ग्राम बोलते हैं, ठीक है। तो आप देखोगे जो ब्राउन ग्राम है उसका जो सिसर एरिटेनम बोलते हैं और इसको सिसर काबुलियम बोलते हैं। और दोनों में जो क्रोमोसोम नंबर में देख सकते हो, जो देसी है उसका 14 भी हो सकता है क्रोमोसोम नंबर और 16 भी हो सकता है। और इसका जो काबुलियम है इसका आपका 16 होता है क्रोमोसोम नंबर, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो ये जो आपका है ब्राउन जो है देसी चना और ये है वाइट जो दिख रहा है आपका काबुली चना है, जिसको सीसर काबुलियम बोलते हैं। थोड़ी और बात कर लें जैसे देसी चना के बारे में, तो देखोगे ये हमारा मोस्ट वाइडली कल्टीवेटेड है इन इंडिया में और it is having good branching, इसमें ब्रांचिंग आपको बहुत ज़्यादा दिखेगी। येलो टू डार्क ब्राउन इसका जो होता है सीड होता है और सीड का साइज जो होता है स्मॉल होता है, कॉस्मोपॉलिटन नेचर होता है। और इसका जो टेस्ट वेट देखोगे वो है एक सौ, वन हंड्रेड फोर्टी से टू हंड्रेड ग्राम के करीबन इसका टेस्ट वेट होता है। जो यहाँ कॉस्मोपॉलिटन नेचर की बात कर रहा है, इसका मतलब है कि इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है अक्रॉस एवरीवेयर आपको ये मिलेगा जो देसी चना है, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि एक पार्ट के स्पेसिफिक एरिया में ही आपको मिलेगा, कॉस्मोपॉलिटन है ये एवरीवेयर आपको मिलेगा। और जो वाइट होता है काबुली है, it is a bold, bold attractive white seed होगा और इसका जो प्लांट होगा टॉलर होगा। आप देख सकते हो जो टेस्ट वेट है इसका 340 से 375 ग्राम होता है और इसकी जो यील्ड होती है वो पुअर होती है as compare to the desi gram. तो ये तो था the comparison between the desi and Kabuli. अब इसके ज़रा हम बॉटनी के बाद बात करें तो देखिए इसकी फैमिली जो फैबेसी जिसको लेगुमिनेसी बोलते हैं एंड सब फैमिली पेपिलियोनेसी, याद रखिएगा। और इसका जो, जो कलर सोर टेस्ट आएगा लीफ का और पॉड का, ऐसा होता क्यों है? बिकॉज ऑफ मैलिक एसिड जो है 90-96% उसमें पाया जाता है एंड ऑक्सैलिक एसिड जो है 4 टू 10%। और ये, ये एस्टिमेटेड है कि 4 टू 10 के जी of these acid can be obtained from 1 hectare area से। अगर आप 1 हेक्टेयर एरिया में चिकपी का लगाए हो तो आप 4 टू 10 के जी करीबन ये जो है एसिड आप पा सकते हो। और इसका root system tap root system होता है और सेंट्रल सिस्टम रूट जाएगा नीचे की तरफ और उसके बाद सेकेंडरी रूट्स निकलेंगे, टैप रूट सिस्टम होता है। Cloudy and rough seed bed है required to provide adequate aeration for proper germination of seed because gram is highly sensitive to the soil aeration. याद रखिएगा कि जो, अ, चने का जो सीड बेड होना चाहिए वो बहुत स्मूथ नहीं होना चाहिए, that should be rough is rough जब रहेगा, क्योंकि एरेशन की बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जो चने में, इसलिए इसको बहुत ही सेंसिटिव होता है आपका एरेशन से। एरेशन जितना कम अगर कम होगा तो बहुत ही जल्दी ये शो कर देगा सिम्टम को। और देखोगे सी थ्री प्लांट है, लॉन्ग डे प्लांट है, मीन्स व्हेन द ड्यूरेशन जो है आपका, अ, 12.5 जो क्रिटिकल डे लेंथ होता है उससे ज़्यादा इसको डे लेंथ चाहिए फॉर द फ्लावरिंग के लिए, इसलिए इसको लॉन्ग डे प्लांट है, ठीक है। और एक चीज़ इसकी कमजोरी है कि it is highly susceptible to the frost at flowering. अगर फ्लावरिंग के टाइम पे फ्रॉस्ट आता है तो उस टाइम पे काफ़ी डैमेज आपको दिखेंगे। यहाँ पर कुछ वैरायटियाँ दी हुई हैं, जैसे आपको अवरोधी है जो कि विल्ट रेजिस्टेंस है, और पूसा 256 एंड बीजी 256 जो है most common and best for the rainfed condition. याद रखिएगा रेनफेड कंडीशन के लिए ये दो वैरायटियाँ काफ़ी पॉपुलर हैं। सी 235 जो है वाइडली अडॉप्टेड है for dry land and tolerant to ascochyta blight. इसमें एक डिजीज एस्कोकाइटा ब्लाइट लगती है, उसके अगेंस्ट ये आपका टॉलरेंट है।
जो यहाँ पर गौरव है ये रेजिस्टेंट है एस्कोक्लाइटा ब्लाइट्स का। उसके बाद जो वैरायटी है वो आर एस टेन है जो ड्राउट रेजिस्टेंट है and suitable for the Ajmer, Kota and district of Rajasthan. R S eleven है जो कि म्यूटेंट वैरायटी है, ड्राउट रेजिस्टेंट है, suitable for the heavy soil of Rajasthan है, ठीक है। जो म्यूटेंट वैरायटी की बात कर रहा है, म्यूटेंट वैरायटी की जो ये बात कर रहा है, म्यूटेंट मीन्स इसमें किसी वैरायटी में हेरिटेबल चेंजेस सडन नेचुरली आ जाए या आर्टिफिशियल आ जाए, और वो चेंजेस जो आए हैं and if that changes is desirable तो उसको हम क्या बोलते हैं, म्यूटेंट वैरायटी बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद आई सी सी, अ, टू है जो शॉर्ट ड्यूरेशन वैरायटी है। उसके बाद अर्पणा है दो सौ, दो हज़ार छः में निकाली गई है, जो कि ग्रीन, अ, उसका जो होता है ग्रीन कलर का ही रहता है, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट वैरायटी है अर्पणा, जिसका ग्रीन, ग्रीन जो है वो ग्रीन कलर का रहेगा। टाइप टू जो है वो है सुटेबल फॉर राजस्थान। और पूसा टू जीरो नाइन है ए एस सी, जिसका जो है मीडियम होता है, टेस्ट वेट जो आपका देख सकते हो one thirty five gram पर थाउजेंड सीड्स का है। और उसके अलावा भी वैरायटीज जैसे चैफा है, आर एस जे जी टू है, जी एन जी सिक्सटीन है एंड राधे, ये सब वैरायटियाँ हैं। तो ये तुम स-, स-, कुछ थी जो ग्लिम्स था वैरायटियों का जो यहाँ पर दिया हुआ था। और इसके बाद कुछ वैरायटियाँ जैसे काबुली सी वन नॉट फोर है, के फोर है, L one hundred forty four है, ये जो वैरायटियाँ हैं आपकी काबुली वैरायटियाँ हैं, ठीक है। अब हम बात थोड़ा कर लेते हैं pre-, preparation of seed bed. Seed bed कैसा, तो मैंने जैसे बात यहाँ पर किया था कि जो आपका सीड बेड वो रफ होना चाहिए, जिसकी वजह से आपका एरेशन प्रॉपर होगा। और जो सोइंग टाइम है आपका second fortnight of October is the optimum है। और उसके बाद eighty to hundred K G seed per hectare आपको रिक्वायर्ड होगी। और ज्योमेट्री आपको thirty centimetre row to row and ten centimetre plant to plant maintain करना है। और अगर if you are delaying the planting then it will increase the incidence of pod borer Helicoverpa armigera, ठीक है। और जो अर्ली और शैलो सोन क्रॉप अगर आपने कर दिया तो that crop will be more liable to be damage by the wilt. या डिजीज होती है जो विल्ट, अ, अगर आप शैलो सोइंग कर दिए तो विल्ट के ज़्यादा चांसेस हैं उसमें इन्फेक्ट करने के। इसलिए it is always advisable that eight centimetre deep sowing इसकी करो, जिससे कि आप विल्ट की, अ, प्रॉब्लम को अवॉइड कर सकते हो। तो यहाँ पर जैसे देख सकते हो इनकी जो प्रॉब्लम है, चिकपी का जो पोड बोरर है, ये जो क्या करता है कि पोड को होल करके जो लार्वा होता है फीड करता है और आधा पोर्शन जो है इसका बाहर निकालता है। तो यहाँ देख लो इसको बोलते हैं हेल-, हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा। और female moth of the pod borer each lay about 300 to 350 eggs on the tender leaves and flower branch of the plant. 300 से 350 के करीबन एग्स को ले करती है। And the eggs are creamy white in colour होते हैं। एंड इंक्यूबेशन पीरियड जो है उसका 4 से 5 दिन का होता है। और लार्वल पीरियड जो होता है 22 से 27, 22 to 27 day, and this is very dangerous. और जो न्यूली हैच लार्वा होता है वो ग्रीन लीफ पर फीड करता है और लेटर फीड करेगा किस पर, फ्लावर बड पर और पॉड पर। और जो फुल्ली ग्रोन लार्वा होता है that will feed on the pod by making a small circular hole. और जो half of the larval body होता है always remain outside and of the pod, and a single larva can damage जो होता है आपके यहाँ 50 to 60 pod during the larval period. एक सिंगल लार्वा जो है 50 टू 60 पॉड्स को डैमेज कर देता है। सोच सकते हो कितना खतरनाक ये डिजीज है, कितना यील्ड का लॉसेस कर सकता है। अब जैसे हम चिक, जो एक दूसरी प्रॉब्लम हमने डिस्कस की थी विल्ट की, तो याद रखिएगा ये फ्यूजेरियम जो ऑक्सीस्पोरम फार्मिंग स्पीसीज जो है सीसर, ये जो फंगस है ये काज करता है। देख सकते हो ये जो सिम्टम्स दिख रहा है ये विल्ट की वजह से है, ठीक है। और इसको ये one of the limiting factors है in the chickpea growing area के लिए, जहाँ भी चिकपी ग्रो होता है तो ये प्रॉब्लम हो जाती है फंगल। और इसको मार डिजीज बोलते हैं मराठी में, और इसकी वजह से आप देखोगे टेन टू नाइन्टी परसेंट आपको यील्ड लॉसेस एनुअली चिकपी में देखने को मिल सकता है। And when the disease occur at a seedling stage, seedlings collapse and lie flat on the soil surface. अगर सीडलिंग स्टेज में है तो जो आपको सीडलिंग नीचे ज़मीन पर लेटा हुआ दिखेगा। In adult plant the characteristic symptoms is brown to black discoloration of xylem vessels in the stem. जो उसका वेसल्स है, जो स्टेम होता है, स्टेम होगा, उसका जो जाइलम होगा उसका डिस्कलर हो जाता है। वो, वो कैसे आपका ब्राउन टू ब्लैक डिस्कलरेशन, ऐसी जाइलम वेसल्स को ये ब्लॉक कर देता है यहाँ पर, जिसकी वजह से पानी नहीं जाएगा। तो क्या होता है, विल्टिंग सिम्टम्स आपको दिखता है, ठीक है। And affected plant appear in a patches in the field, जैसे आप देख सकते हो ये सब अफेक्टेड प्लांट है जो है आपके यहाँ पर दिख रहे हैं ना विल्ट से। अब हम बात कर लेते हैं इरिगेशन मैनेजमेंट की। तो याद रखिएगा जो ये चना है इसमें दो टू टाइम पे इरिगेशन बहुत ही क्रिटिकल है, pre flowering and pod development stage पे। और इसमें याद रखिएगा कि जो इरिगेशन जो है फ्लावरिंग के टाइम पे नहीं देना होता है, प्री फ्लावरिंग ही देना होता है। और कुछ इंपॉर्टेंट प्रैक्टिसेस हैं जैसे निपिंग है एंड टॉपिंग, ये इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस है जो चने में करते हैं। जैसे प्रूनिंग कर दोगे टॉप ब्रांच का ऑफ the plant तो उससे इंकरेज, इंकरेज हो जाएगी क्या, रिप्रोडक्टिव ग्रोथ। अब जैसे क्या है, कोई चना है, ये जैसे चने का प्लांट है ग्रो कर रहा है मान लीजिए है, तो इसका जो टॉप पोर्शन है इसको तोड़ दोगे तो इसका क्या है, वेजिटेटिव जो है, जो वेजिटेटिव ग्रोथ है स्टॉप हो जाएगा, then वो रिप्रोडक्टिव स्टेज आ जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा भी जो लेटरल ब्रांचेज हैं इसमें काफ़ी आएंगी, ब्रांचिंग इंक्रीज हो जाएगी, तो जिससे आपका क्या होगा, इसमें यील्ड जो है काफ़ी अच्छा मिलेगा। तो इसको बोलते हैं आप निपिंग एंड टॉपिंग, एंड इस प्रैक्टिस को 50 से 60 दिन के बाद करते हैं।
And it can be done rapidly by passing a flock of the sheep. ये भी हो सकता है कि कोई सीप का फ्लॉक है, कभी कभी देखते होगे तो उसको एट इस दिस स्टेज पे है तो उसकी सीप की फ्लॉक को उस खेत में डाल दो तो जो भी सीप्स हैं वो आपकी निपिंग कर देंगी, काट के खा जाएंगी और उसके बाद ऑटोमेटिकली आपको हाथ से नहीं करने पड़ेंगे, जो आपको मैनुअल लेबर है वो नहीं करना पड़ेगा, जो बच जाएंगे। और कुछ केमिकल्स भी जैसे निपिंग का टीबा है एट द रेट ऑफ 75 देखो पीपीएम आप डाल दोगे, ट्राई आइडो बेंजोइक एसिड है, इनको इसको अगर आप टीबा जो है इसको अगर भी यूज करते हो एज ए केमिकल निपर की तरह ये काम करेगा आपका। और यील्ड की बात करोगे तो twenty twenty five quintal in irrigated field में आप पा सकते हो अगर चिकपी का अगर आ, अच्छी क्रॉप है तो, ठीक है। और कुछ इसके बाद इसमें इस बुक्स में दिया है कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जैसे हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था। इसका टैप रूट सिस्टम होता है, इसका जो सोर जो टेस्ट जो लीफ का पोर्ट का सोर होता है क्यों होता है, मैलिक एंड ऑक्सैलिक एसिड की वजह से होता है। और ड्राई लैंड के लिए बेस्ट वैरायटी सी टू थ्री फाइव है। सोइंग टाइम के जिक्र किया है, जैसे पंद्रह अक्टूबर से लेकर बीस अक्टूबर is the best. And fruits को पॉड बोलते हैं। इसका जो प्रोटीन कंटेंट है आपका ट्वेंटी वन परसेंट है। और ऑलरेडी जो बात किया था हम लोग डीप सोइंग क्यों करते हैं, क्योंकि विल्ट डिजीज नहीं लगेगा। और जो क्रिटिकल स्टेज फॉर इरिगेशन है प्री फ्लावरिंग पॉड डेवलपमेंट, इसे दो बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेज हैं। उसके बाद जो हर्बिसाइड्स है वो आप बेसालिन को यूज कर सकते हो एट द रेट ऑफ वन के जी पर हेक्टेयर बिफोर सोइंग, याद रखिएगा इसको यूज करना है। तो ये थे सब कुछ फैक्ट्स यहाँ पर जो हम लोगों ने चिकपी के बारे में डिस्कस किया। उम्मीद करूँगा ये आपको हेल्प करेगा कुछ मेमोराइज करने में, अंडरस्टैंड करने में। हमने ट्राई किया इस यहाँ के मटेरियल को कंपाइल जो था उसको समझाने के लिए। तो कैसी थी वीडियो इसको कमेंट करके बताइएगा, लाइक करके बताइएगा, और इसी तरह के वीडियो के लिए आप हमसे इस चैनल पर जुड़े रहिए। Bye bye.